गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर मनीष बेनीवाल स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल InstaGrade में। आशा करती हूँ आप सभी हमारे वीडियोस को लगातार देख रहे हैं और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर रहे हैं। Current affair daily dose series में आज हम डिस्कस करेंगे 12 सितंबर 2020 के टॉपिक्स को। पर उससे पहले जो नए व्यूवर्स हैं उन सभी को मैं याद दिलाना चाहूँगी, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, current affair today का हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में प्लेयर्स स्पॉट के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? और इसका सही आंसर है भुवनेश्वर कुमार और स्मृति मंधाना दोनों। तो इसका आंसर है option C. Fantasy sports gaming platform players spot ने क्रिकेटर भुवनेश्वर कुमार और स्मृति मंधाना को अपना ब्रांड एम्बेसडर साइन करने की घोषणा की है। प्लेयर्स स्पोर्ट जो है ये एक फैंटेसी स्पोर्ट्स गेमिंग ऐप है जो अपने यूज़र्स को फैंटेसी क्रिकेट खेलने में सक्षम बनाता है। Current affair daily dose series का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के नए चेयरमैन कौन बने हैं? और इसका सही आंसर है परेश रावल, यानी ऑप्शन बी। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने पूर्व लोकसभा सांसद और बॉलीवुड एक्टर परेश रावल को नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के नए प्रेसिडेंट, नए चीफ के रूप में अपॉइंट किया है और उन्होंने अपने तीन साल के लंबे करियर में काफ़ी प्रेस्टिजियस अवार्ड से उन्हें सम्मानित किया जा चुका है, जिसमें 1994 में उन्हें नेशनल फिल्म अवार्ड से सम्मानित किया गया था फॉर बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर और 2014 में उन्हें पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में वुशु वर्ल्ड चैंपियन किसने जीती है? वुशु वर्ल्ड चैंपियनशिप किसने जीती है? और इसका सही आंसर है Poonam Khatri. Indian police officer Poonam Khatri ने पिछले साल के अपने वुशु चैंपियन वर्ल्ड चैंपियनशिप के सिल्वर मेडल को गोल्ड मेडल में कन्वर्ट कर लिया है और इसी के साथ उन्होंने वुशु वर्ल्ड चैंपियनशिप का खिताब हासिल किया है। पूनम जो है वो हरियाणा के झज्जर डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली हैं। और इसी के साथ में इस टॉपिक से रिलेटेड हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, इंटरनेशनल वुशु फेडरेशन के प्रेसिडेंट यानी अध्यक्ष कौन है? इसका आंसर है जोंगवेन गो।
नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय वुशु फेडरेशन का मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? इसका आंसर है बीजिंग, चाइना में। नेक्स्ट हमारे पास इंटरनेशनल वुशु फेडरेशन की स्थापना कब हुई थी? और इसका आंसर है तीन अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे। तीन अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे। दोस्तों हमारा आज का अगला क्वेश्चन में है, हाल ही में हुबाली रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया है, इस रेलवे स्टेशन का नाम अब किसके नाम पर के ऊपर रखा है? और इसका सही आंसर है श्री सिद्धारूढ़ स्वामी। कर्नाटका के हुबाली रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया गया है, अब इसे श्री सिद्धा सिद्धारूढ़ स्वामी जी रेलवे स्टेशन के नाम से जाना जाएगा। और इसी के साथ यूनियन गवर्नमेंट ने हुबली के रेलवे स्टेशन के नाम बदलने के लिए जो हुबलियों की जो मांग थी उसको पूरा किया है। और साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगी हुबली जो रेलवे हुबाली जो रेलवे स्टेशन है जो कि हेडक्वार्टर है साउथ वेस्टर्न रेलवे का, इसके पिछले पाँच सालों में ये दूसरी बार है जब इसका नाम चेंज किया गया है। इसे 2015 में हुबाली से हुबली किया गया था और अभी इस रेलवे स्टेशन का नाम जो है वो चेंज कर दिया है श्री सिद्धारूढ़ स्वामी रेलवे स्टेशन के नाम पर। सिद्धारूढ़ स्वामी जी जो हैं वो भारतीय हिंदू गुरु और फिलोसफर थे। Current affair daily dose series का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में युवाओं को डिजिटल स्किल्स, युवाओं की डिजिटल स्किल्स की ट्रेनिंग के लिए NSDC national skill development corporation ने किसके साथ पार्टनरशिप की है? और इसका सही आंसर है LinkedIn. National skill development corporation यानी राष्ट्रीय कौशल विकास निगम और लिंक्डइन ने डिजिटल कौशल के लिए फ्री लर्निंग रिसोर्सेज तक पहुंच प्रदान करने के लिए एक साझेदारी की घोषणा की है। और ये e skill India digital platform जो है इसे इकतीस मार्च इकतीस मार्च 2021 तक वन एट वन फोर्टी कोर्सेज सहित डिजिटल पढ़ाई के दस लर्निंग जो तौर तरीके हैं उनको निःशुल्क उपलब्ध कराएगा। और साथ ही जो लिंक्डइन है वो भारत में 69 मिलियन मेंबर्स के आधार पर जो आर्थिक इकोनॉमिक जो ग्राफ है उसके ज़रिए समय समय पर लेबर मार्केट में लेबर मार्केट की जो जानकारियाँ हैं उन्हें उपलब्ध कराएगा। और इसी के साथ में हमारे पास इन दोनों से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनएसडीसी और लिंक्डइन।
एनएसडीसी का फुल फॉर्म मैंने पहले ही बताया है, national skill development corporation. Next question हमारे पास में आता है, NSDC national skill development corporation के सीईओ और एमडी कौन है? और इसका सही आंसर है मनीष कुमार। नेक्स्ट हमारे पास में है एनएसडीसी का हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है, यानी एनएसडीसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका आंसर है नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में आता है, लिंक्डइन के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है? और इसका आंसर है रेयान रॉजलेंस्काई, रेयान रॉजलेंस्की। नेक्स्ट हमारे पास में है लिंक्डइन का हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? और इसका आंसर है California, United States of America. कहाँ पर है लिंक्डइन का मुख्यालय? कैलिफोर्निया, यूएसए। दोस्तों Current Affair Today का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पाँच राफेल फाइटर जेट को भारतीय वायुसेना के किस स्क्वाड्रन में शामिल किया गया है? और इसका सही आंसर है सेवनटीन स्क्वाड्रन। भारतीय वायुसेना एयरफोर्स, भारतीय इंडियन एयरफोर्स ने टेंथ सितंबर 2020, 10 सितंबर 2020 को अंबाला के एयरफोर्स स्टेशन पर फ्रांस से आए पाँच राफेल फाइटर जेट्स को औपचारिक रूप से वायुसेना में शामिल कर दिया है। और यह राइफल एयरक्राफ्ट अंबाला स्थित एयरफोर्स स्टेशन के 17 स्क्वाड्रन गोल्डन एरोज का हिस्सा होंगे। इससे पहले फ्रांस ने 27 जुलाई 2020 में पहले पाँच राफेल एयरक्राफ्ट को भारत पहुंचाया था। और इसी के साथ में यहाँ पे हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो एयरफोर्स से रिलेटेड हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, who is the chief of air staff? Air वायु सेना के अध्यक्ष कौन है? और इसका आंसर है राकेश कुमार सिंह भदौरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन एयरफोर्स की स्थापना कब हुई थी? इसका आंसर है 8 अक्टूबर 1932 में। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में आता है, इंडियन एयरफोर्स का हेडक्वार्टर यानी इंडियन एयरफोर्स का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका आंसर है न्यू दिल्ली में स्थित है। दोस्तों हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना किसने लॉन्च की है? और इसका सही आंसर है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने डिजिटल माध्यम से प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का शुभारंभ किया। योजना के साथ ही प्राइम मिनिस्टर ने ई गोपाल एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया है। इस योजना का लक्ष्य 2024-25 तक 70 लाख टन तक मछली उत्पाद को 70 लाख टन तक बढ़ाना है। और इसका उद्देश्य जो है वो है जो फिश फार्मर्स हैं यानी जो मछुआरे हैं उनकी आय को डबल करना है। और इसके साथ ही प्रधानमंत्री ने नीली क्रांति ब्लू रिवॉल्यूशन के तहत मेधापुर में वन यूनिट फिश फीड मिल और बिहार में दो यूनिट फिश ऑन व्हील्स की इकाइयों का भी उद्घाटन करेंगे। और इसके साथ ही जो पोस्ट हार्वेस्ट, इस जो स्कीम को लॉन्च करने का उद्देश्य है उससे जो फिश फिशेज़ का जो पोस्ट हार्वेस्ट लॉस है उसको भी twenty to twenty five percent कम करना है। और मेन जो फोकस रहेगा वो रहेगा sustainable development of fisheries in India. क्या रहेगा इस स्कीम का main focus? Sustainable development of fisheries. दोस्तों Current Affair Today का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में central bank digital currency testing platform किसने लॉन्च किया है? और इसका सही आंसर है मास्टर कार्ड। मास्टर कार्ड ने राष्ट्रीय डिजिटल मुद्रा मास्टर कार्ड ने राष्ट्रीय डिजिटल मुद्रा का आकलन और अन्वेषण करने के लिए सेंट्रल बैंक्स के लिए वर्चुअल टेस्टिंग एनवायरनमेंट को आंकने के लिए सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसीज नामक एक प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है। और साथ ही मास्टर कार्ड ने इनवाइट किया है सेंट्रल बैंक, कमर्शियल बैंक और दूसरी एडवाइजरी फर्म्स को to evaluate the sustainability of central bank digital currencies in a country और अ रीजन। और इसी के साथ में यहाँ पे हमारे पास मास्टर कार्ड से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। हमारा पहला है मास्टर कार्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी मास्टर कार्ड के मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन हैं? और इसका आंसर है अजय बंगा। नेक्स्ट है मास्टर कार्ड का मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? और इसका आंसर है न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में। मेरी video को ध्यान से सुनने के लिए धन्यवाद दोस्तों। आशा करती हूँ आपके exam point of व्यू से मेरा video काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। और अगर आप मुझे कोई सुझाव देना चाहते हैं तो उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। कल फिर मिलते हैं Current Affair daily dose की एक नई सीरीज़ के साथ। Thank you.